नमस्कार आप सुन रहे हैं नो रूप, नो दिन, नो कथाएं अशोख हमराही के साथ नौवरात्र दिवेशक्त की साधना का पर्म है प्रत्मा से नौवी तिथी तक हर तिथी को मादुर्गा के अलग-अलग नो रूपों की पूजा की जाती है जो अपने भक्तों को सुख, शान्त, शक्ति और ज्ञान प्रदान करती है पहले दिन मा शैल पुत्री, दूसरे दिन मा ब्रमचारेनी, तीसरे दिन मा चंद्र घंटा, चोथे दिन मा कुश्मांडा, पाँचमे दिन मा सिद्धधात्री की पूजा की जाती है नौरात्र का हर दिन देवी के इनी विशिष्ट रूपों को समर्पित है देवी भगवती का दूसरा रूप है मा ब्रह्मचारणी का नौरात्र के दूसरे दिन नौदुर्गा के इसी स्वरूप की उजा आराधना की जाती है और माब्रमचारनी की कथा सुनी जाती है माब्रमचारनी के एक हाथ में चपमाला और दूसरी में कमंडल है उनका शुब्र, शांत और तेजमई स्वरूप मनुष्य के जीवन में तप त्याग, ज्यान और सदाचार का संचार करता है सर्वसिधियां प्रदान करने वाली माब्रमचारनी की कथा जीवन के कठिन खणों में भक्तों का सहारा वक्ती है देवी ब्रमचारनी माता पार्वती का आविवाहित रूप है ब्रम्बचारणी संस्कित भाषा का शब्द है और इसका अर्थ होता है ब्रम्ब के समान आचरण करने वाली देवी देवी ब्रम्बचारणी को कठोर तपस्या करने के कारण तपस्चारणी भी कहा जाता है भाविष्य पुराण में माब्रमचारणी का वर्णन मिलता है शिवो पुराण और शीरामचरित मानस में भी माता पारवती को कठोर तब के बाद ब्रमचारणी स्वरूप प्राप्त होने का वर्णन मिलता है पुराणों के अनुसार माता भगवती ने सती रूप में प्रचापति दक्ष की पुत्री के रूप में जन्म लिया उनका विवाह भगवान शंकर से हुआ पिता दक्ष द्वारा भगवान शिम का तिरसकार किये जाने पर माता सती ने यग्गी की अग्णवे अपने शरीर को भस्म कर दिया और शैल राज हिमवान के घर पारवती के रूप में अवतरित हुई एक दिन देवर्ष नारद राजा हिमवान के हां आए उन्होंने पारवती जी को सती की कहानी सुनाई और कहा तुम्हारा विवाह भगवान शंकर से होगा लेकिन इसके लिए शिवजी को मनाना सहज नहीं है तुम्हें बहुत ही कठिन तपस्या करनी होगी भगवान शिवजी को पसंद करने के लिए देवर्श नारद की कि बात सुन कर माथा पारवती ने भगवान शिवजी को प्रसंद करने के लिए ब्रमवचर्य का पालन करते हुए वन में जाकर तपस्या प्रारंभ करती उनके कठोर तप के संबंध में शिव पुराण में वर्णन है हित्वा हारम तथा चर्म म्रिगस्य परमम धृतम जगाम तपसे तत्र गंगावतरणम प्रति माता पिता की आज्या लेकर पार्वती ले सर्व प्रतम राजसी वस्तनों और आभूशनों का परित्या किया उनके स्थान पर मूझ की मेखला धारण कर वलकल वस्त्र पहन लिया हार को गले से निकाल कर मृग चर्म धारण किया और गंगावतरण नामक पावन ख्षेत्र में सुन्दर वेदी बना कर तपस्या में बैठ गई मन और इंद्रियों का निग्रह कर पार्वती जी ग्रीश्म काल में अपने चारो और अगनी चला कर बीच में बैठ गई और उपर से सूरी के प्रचंद ताप को सहन करती हुई तन को तपाती रही वर्शाकाल में वे खुले आकाश के नीचे शिला खंड पर बैठ कर दिन रात जल धारा से शरीर को सीचती रही भैंकर शीतरी तुमें जल के मध्य रात दिन बैठ कर उढ़ने कठोर पत्या इस प्रकार निराहार रहकर माता पार्वती ने पंचाक्षर मंत्र शिवाय नमह का जाप करते हुए सकल मनोरत पूर्ण करने वाले भगवान सदा शिव के ध्यान में मन को लगाया तपस्या के दौरान माने अनेक कष्ट सहे लेकिन वो अनवरत भगवान शिव की आराधना में दूबी रही बाद में उन्होंने फलाहार लेना भी बंद कर दिया वो केवल बेल पत्र खाकर तप करती रही फिर उन्होंने वो भी त्याग दिया जिससे उनका नाम अपढ़ना पड़ गया इस कठिन तपस्या से माता का शरीर अतिन्त तुर्बल हो गया माता की इस प्रकार कठिन तपस्या को देखकर देवता, रिश, मुनि सभी ने उन्हें ब्रम्भ अर्थात तपस्या का कठोर आचरन करने वाली ब्रम्भचारणी कहा उनकी तपस्या को अभूत पूर्व और अतिस्सराहनी बताया और मा से कहा हे देवी ब्रम्भचारणी, आज तक इस तरह की कठोर तपस्या किसी ने नहीं की आपकी मनो कामना पूर्ण होगी और भगवान शिव आपको पत्नी के रूप में अवश्यस युकार करेंगे निर्जल निराहार रहते हुए माता तपस्या करती रही हजारों वर्ष बीट गए, आप देवताओं को चिंता होने लगी देवी के कठोर तपने भगवान शिव का ध्यान खींचा वो माता पारवती की परिक्षा लेने के लिए अपना गूप बदल पर उनके पास कए लेकिन देवी को उनके संकल्प से नडिगा सके शिव जी उनके त्याद और कठोर तपसे प्रसन्य हुए उन्हें दर्शन धिये और पत्नी रूप में सुनकार किया सती वियों के कारण भगवान शिव को विवा के लिए मनाना आसान नहीं था परंकु माता पारवती में धैरिय नहीं छोड़ा इस कठा का यहीं सार है कि जीवन के कठिन संघर्षों में भी मन विचलित नहीं होना चाहिए नौरात्र की दूसरी तिथि को माब्रमचारनी की पूजा आराधना और कठा सुनने से मनुष्य में तप त्याग और सह्यम की व्रद्धी होती है नमो नमो माब्रमचारनी सब पर तुम्हरी कृपा महान कभी न विचलित हो मन मैया दो हमको ऐसा वरदान ओम देवी ब्रमचारनी नमाहा अगर नो रूप, नो दिन, नो तथाएं सीरीज का ये एपिसोड आपको पसंद आया है तो अपने दोस्तों और जानने वालों से ये सीरीज शेयर करना न भूलें अपने सुठाओ यानि सजेशन्स के लिए इंस्ट्राग्राम पर आकर हमें टैक करना और बताना न भूलें, एड अशूक हमराही करना न भूलें